आज कविता में स्त्री एक प्रोडक्ट या श्रद्धा के रूप में नहीं आना चाहती है, यह स्पष्ट लक्षित हो गया है आज के इस सत्र से। अलकनंदा जी की बातों में मैं कहूँ, उनकी एक कविता है, वह भी इस परिप्रेक्ष्य में पढ़ी जानी चाहिए आपकी इजाज़त से। मैं कुत्तों से, सुअर से, केंचुओं से, सांप से सबसे डरती हूँ। मैं सबसे ज़्यादा तुमसे डरती हूँ। पता चला है कि तुम आदमी हो और भी बहुत कुछ सुना है तुम्हारे बारे में। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं और जैसा कि हमारे प्रतिभागियों को भी कविता पाठ करने का मौका दिया जाएगा, समय की कमी को देखते हुए हम इस सत्र में कुछ प्रतिभागी को आमंत्रित कर पाएंगे। इसके लिए मैं सबसे पहले आमंत्रित करूंगी क्षमा सिसोदिया को, उज्जैन से हैं वो। उसके बाद अदिति भदौरिया जी तैयार रहें, अरुणा खरगोनकर जी आ जाएं फिर मंच पर।
Thank you Amar ji. सम्माननीय मंच एवं सदन में उपस्थित सभी सुधीजनों को मेरा सलाम, आदाब। चूँकि आज सभी यहाँ पे स्त्रियाँ हैं तो मैंने अपना कविता भी औरत पे ही लिखी और जो औरतों के अंदर भाव रहते हैं उनको मैंने बुनने की कोशिश की है। गौर फरमाइएगा। औरत जिंदगी की तकलीफों का बड़ी खूबसूरती से रफू पैबंद फिर तुरपाई करती है औरत। जिंदगी की तकलीफों का बड़ी खूबसूरती से रफू पैबंद फिर तुरपाई करती रहती है औरत। अपनी चुप्पी भरी खामोशी पलकों में सौ दर्द दफन कर लेती है हर औरत। दूसरों के क्रोध को भी धैर्यपूर्वक बड़ी मासूमियत से खूब सह लेती है औरत। जिंदगी की तकलीफों का बड़ी खूबसूरती से रफू पैबंद फिर तुरपाई करती रहती है हर औरत। परिवार चलाने बसाने की कला में भी खूब और खूब पारंगत होती है औरत। बनकर चिलमन के झीने एक पर्दे की तरह अपने मन की खुशियों को भी छुपा लेती है औरत।
अपने दुखते रगों को भी अलग अलग भूमिकाओं में खुद ही रच लेती है हर औरत। जिंदगी की तकलीफों को बड़ी खूबसूरती से रफू पैबंद फिर तुरपाई कर लेती है औरत। पा लेती है वह अपने बिखरे सुखों को भी अपनी ही परछाइयों में छुप छुप कर। नागफनी सा रूप लिए जब अंधेरा चढ़ आता है, तब आत्मबल के रोशनी की तरह एक लौ जगा लेती है हर औरत। रोशनी ने जब जब जुल्म किए हैं उसके जीवन पर, रोशनी ने जब जब जुल्म किए हैं उसके जीवन पर, तब तब मन में उम्मीद का एक दीप जला लेती है हर औरत। जिंदगी की तकलीफों का बहुत खूबसूरती से रफू पैबंद फिर तुरपाई कर लेती है औरत। रफू पैबंद फिर तुरपाई कर लेती रहती है हर औरत। धन्यवाद।
प्रणाम मंच। आदरणीय सब जो भी सभागृह में हैं उनके समक्ष मैं अपने कुछ चंद शब्द रखना चाहती हूँ। आशा करती हूँ कि आपके दिलों की धड़कनों को ये आहट जरूर देंगे। तृष्णा। सागर के इस सूनेपन को क्यों कोई लहर मिटा ना पाई है? सागर के इस सूनेपन को क्यों कोई लहर मिटा ना पाई है? जब जब बूंदें टकराती हैं क्यों सागर से ही एक आवाज आती है? जब जब बूंदें टकराती हैं तब क्यों सागर से ही एक आवाज आती है? लहरें बुलाती हैं उस जल को, लहरें बुलाती हैं उस जल को जो सागर की प्यास बुझा सके, पर बूंद ना अभी तक बन पाई है जो अविरल धारा को रोक सके, पर बूंद ना अभी तक बन पाई है जो अविरल धारा को रोक सके। है एक तलाश उन लहरों में, है एक तलाश उन लहरों में जो उमंगों का स्वागत करती है, पर इंतजार उसे भी है जो तृष्णा सागर की बुझा सके, पर इंतजार उसे भी है जो तृष्णा सागर की बुझा सके। धन्यवाद। इसी के साथ अपनी दूसरी कविता प्रस्तुत करना चाहती हूँ, सन्नाटे की गूंज। सन्नाटे की गूंज में खोना चाहती हूँ, सन्नाटे की गूंज में खोना चाहती हूँ, जो शब्दों के एहसास से दूर उस जीवन को जीना चाहती हूँ। सन्नाटे की गूंज में खोना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ एक क्षितिज के छोर को मिलते हुए देखना, मैं चाहती हूँ एक क्षितिज के छोर को मिलते हुए देखना, और इस छोर तक जीवन की डोरी को बुनना चाहती हूँ। मैं सन्नाटे की गूंज में खोना चाहती हूँ। ना जाने कब सांझ ढले इस जीवन की, ना जाने कब सांझ ढले इस जीवन की, इस जीवन में खुद को आज मैं जीना चाहती हूँ, उस सन्नाटे की गूंज में खो जाना चाहती हूँ। आप सबका धन्यवाद, मंच का धन्यवाद, वामा साहित्य और घमासान डॉट कॉम का धन्यवाद।
नमन सभी को। एक कथा। रही मैं घर का ही आंगन, रही मैं घर का ही आंगन, कभी गली न हुई। रही मैं घर का ही आंगन, कभी गली न हुई। बनाया मुझको जो औरत, मैं आदमी न हुई। रही मैं घर का ही आंगन, कभी गली न हुई। बनाया मुझको जो औरत, मैं आदमी न हुई। कली को खौफ था अपने वजूद का इतना, कली को खौफ था अपने वजूद का इतना, कि सीधे फूल बनी फिर कली कली न हुई। एक छोटी सी रचना है। कल क्या हुआ था ये सुनूंगी नहीं मैं, कल क्या हुआ था ये सुनूंगी नहीं मैं, हर बात हो सही ये मुझे याद चाहिए। और राम राज की बात करो नहीं कोई, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए। करे कोई गलत और भोगू सदा मैं, करे कोई गलत और भोगू सदा मैं, अग्नि परीक्षा की ना गाज चाहिए। औरों पे भरोसा करे मुझ पे नहीं, औरों पे भरोसा करे मुझ पे नहीं, ऐसा ना मुझे सरताज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए। सामान्य नारी बनू जिसे त्याग ना मिले, सामान्य नारी बनू जिसे त्याग ना मिले, अयोध्या की रानी का ना ताज चाहिए। जो मेरे हक और खुशी के आड़े आए, जो मेरे हक और खुशी के आड़े आए, ऐसे नहीं रस्म रिवाज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए। घूर घूर देखते हैं लोग मुझे क्यों, घूर घूर देखते हैं लोग मुझे क्यों, काम चक्षु लिए ना बाज चाहिए। द्रौपदी की तरह कोई दाव पर न लगाए, द्रौपदी की तरह कोई दाव पर न लगाए, मेरे ही हाथों में मुझे मेरी लाज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए। बातें बड़ी बड़ी नहीं करो चरितार्थ, बातें बड़ी बड़ी नहीं करो चरितार्थ, नारी सम्मान के केवल ना अल्फाज चाहिए। और नारी हक की बातें क्यों नारी ही करे, नारी हक की बातें क्यों नारी ही करे, संग पुरुषों की भी आवाज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए। कल क्या हुआ था सुनूंगी नहीं मैं, हर बात हो सही ये मुझे याद चाहिए। और राम राज की बात करो नहीं कोई, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए, मुझको धरा पे सीता राज चाहिए।
सम्माननीय मंच, मंच को सुशोभित कर रहे सम्माननीय अतिथि एवं सभी विदुषी महिलाएं, सभी को सादर वंदन, नमस्कार। मेरी कविता का शीर्षक है संभावनाएं। बदल दे समाज के विचारों को और संप्रेषित करे नव विचारों का संदेश। बदल दे समाज के विचारों को, संप्रेषित करे नव विचारों का संदेश और लौटा दे वो इतिहास जिसमें कभी दीन और कभी अबला कहा जाता था। लिख दे एक नई इबारत उस सामर्थ्य की, लिख दे नई इबारत उस सामर्थ्य की, उस सशक्तिकरण की जिसमें हमारे धैर्य और सहनशीलता, जिसमें हमारी धैर्य और हमारी सहनशीलता और हमारी सामंजस्य क्षमता सच्चे अर्थों में समझाई गई हो। आकाश के पत्तों पर, सॉरी, आकाश के पते पर अब हम नहीं लिखेंगे कोई पत्र। आकाश के पते पर अब हम नहीं लिखेंगे कोई पत्र। आकाश के पते पर अब हम नहीं लिखेंगे कोई पत्र, नहीं लिखेंगी अब एक ऐसा नया शब्द जो एहसास कराए किसी के एहसान का। हम निसर्ग की धारा से बहती एक दूधिया प्रभाव, हम निसर्ग की धारा से बहती एक दूधिया प्रभाव है। हमारी भोर हमारी बनाई होगी, हमारी भोर हमारी बनाई होगी, स्नेह की बगिया में तुलसा भी हमारी लगाई होगी। घर आंगन की हर एक ईंट भी हमारी अपनी सजाई होगी। किसी दरकते अल्फाज की जो कह दे ये जिंदगी तुम्हारी नहीं, ये जिंदगी हमारी अपनी बनाई होगी। हम कल्याणी हैं, हम कल्याणी हैं, हम बहती धारा हैं, हम बनाएंगे आप, अपना रास्ता और लहरों की दिशाओं में कश्ती को मोड़ना हमें खूब है आता। हमारे अपार सामर्थ्य और हमारे संस्कारों में संवेदनाएं हैं, हमारे अपार सामर्थ्य और हमारे संस्कारों में संवेदनाएं हैं, क्योंकि हम अवसर नहीं, हम संभावनाएं हैं, क्योंकि हम अवसर नहीं, हम संभावनाएं हैं। धन्यवाद।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.